हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, दिल्ली पुलिस ड्राइवर का एग्ज़ाम 21 अक्टूबर को तीन पालियों में पूर्ण रूप से संपन्न हुआ है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि दिल्ली पुलिस ड्राइवर के एग्ज़ाम में आपका कितने नंबर बन रहे हैं, तो आपको आगे फिजिकल की तैयारी और ड्राइविंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो के एंड तक बने रहिए। और दोस्तों, यहाँ पर हम ये भी देखेंगे कि यहाँ पर कुल टोटल गैदरिंग कितना है, यानी कि कुल टोटल यहाँ पर जो है कितने कैंडिडेट ने भाग लिया था और कितने कैंडिडेट ने एग्ज़ाम देने को आए थे। तो दोस्तों, अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन, उसके बाद हम देखेंगे कि आपका टोटल कट ऑफ कितना रह सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि कुल टोटल फॉर्म जो फिलअप किया गया था वह 1.97, यानी कि यहाँ पर कह सकते हैं कि लगभग में 2 लाख कैंडिडेट ने यहाँ पर फॉर्म फिलअप किया था। और यहाँ पर कुल टोटल यानी कि नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वह आपका 1411 पोस्ट हैं, यानी कि कुल टोटल 1411 पोस्ट हैं। और अगर यहाँ पर हम बात करें एग्जाम डेट, तो आप जानते ही हैं 21 अक्टूबर को फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पालियों में संपन्न हुआ है। तो दोस्तों, यहाँ पर यानी कि जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पर कुल टोटल वैकेंसी के 20 गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन किया जाना है। तो यहाँ पर कुल टोटल यानी कि अट्ठाईस हज़ार दो सौ बीस कैंडिडेट का सिलेक्शन किया जाना है। और यहाँ पर जैसा कि आप जानते हैं वैकेंसी से संबंधित, यानी कि यहाँ पर जैसा कि आप जानते हैं कुल टोटल कैंडिडेट जो है यानी कि अट्ठाईस हज़ार चार सौ चालीस हैं। और यहाँ पर कंपटीशन अगर देखा जाए तो 7 कैंडिडेट एक सीट के पीछे फाइट कर रहे हैं। और दोस्तों, यहाँ पर अगर हम बात करें निगेटिव मार्किंग का, तो दोस्तों यहाँ पर निगेटिव मार्किंग का बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला है। और अगर हम बात करें यानी कि जैसा कि आप जानते हैं कि 3 पालियों में यहाँ पर एग्जाम संपन्न हुआ है, तो यहाँ पर यानी कि आपकी फर्स्ट और सेकेंड पाली जो है वह यानी कि आप कह सकते हैं मॉडरेट था, और थर्ड पाली जो है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड था। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर यानी कि निगेटिव मार्किंग भी है और यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन का भी यहाँ पर इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। इसलिए और यहाँ पर अगर हम बात करें नॉर्मलाइजेशन का, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन आप कह सकते हैं 3 या 4 नंबर का फ़र्क देखने को मिल सकता है, या फिर आप कह सकते हैं 2 से 3 नंबर का ही फ़र्क आपको देखने को कहीं ना कहीं मिल सकता है। इससे ज़्यादा आपको बेनिफिट नॉर्मलाइजेशन से नहीं होने वाला है। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं सबसे पहले, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं वैकेंसी डिटेल्स में, यानी कि जनरल का कुल टोटल 604 पोस्ट और ईडब्ल्यूएस का 142, यानी कि यहाँ पर ओपन में 543 और जबकि ई एक्स सर्विसमैन के लिए 61 था। तो यहाँ पर यानी कि दोनों ही कैटेगरी वाइज है, तो दोनों ही कैटेगरी वाइज हम यहाँ पर कट ऑफ भी देखेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ओबीसी, एससी, एसटी का 200 यानी कि दो सौ बासठ एससी का और एसटी का जो है 50 और कुल टोटल जो वैकेंसी है वह 1411 है।
नेक्स्ट जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि यहाँ पर सिलेबस जो है वह आपका जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चन, यानी कि यहाँ पर जनरल इंटेलिजेंस से 20 और न्यूमेरिकल एबिलिटी से भी 10 नंबर, और यहाँ पर जबकि आपका road sense, vehicles maintenance, traffic rule and signal vehicles, environmental pollution और यानी कि इन सबसे आपका 50 नंबर का यहाँ पर मार्क का पूछा गया था। और दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल टोटल जो है, जो यहाँ पर आप कह सकते हैं कुल टोटल जो मार्क है वह आपका हंड्रेड में हंड्रेड यानी कि आपका हंड्रेड नंबर ऑफ क्वेश्चन है और यह कुल टोटल सौ ही मार्क के हैं। और इसके लिए आपको जो टाइम ड्यूरेशन दिया गया था वो नब्बे मिनट दिया गया था। तो दोस्तों यहाँ पर जो कट ऑफ है वह आपका कितना रहेगा वह हम देखते हैं सबसे पहले। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका कट ऑफ रहने वाला है, यानी कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो जनरल कैटेगरी के लिए आपका 52 से प्लस में अगर आपके यानी कि 52 से 54 तक अगर आपके बन रहे हैं तो आपका यहाँ पर सेफ स्कोर माना जाएगा। और अगर हम बात करें ई डब्ल्यू एस का, तो ई डब्ल्यू एस का 47 यानी कि सैंतालीस मार्क्स से अगर आपके सैंतालीस से उनचास के बीच में बन रहे हैं तो आपका एक अच्छा स्कोर माना जाएगा, यानी कि सेफ स्कोर माना जाएगा। दोस्तों लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपका यानी कि सिक्सटी से आसपास में है तो यहाँ पर डेफिनेटली है, लेकिन आपका यह मार्क भी यानी कि आप यहाँ पर कह सकते हैं यानी कि जनरल का अगर आपका यानी कि सिक्सटी अगर आपने अटैम्प्ट किया है तो बहुत ही अच्छा अटैम्प्ट किया है, क्योंकि यहाँ पर यानी कि जो आपका निगेटिव मार्किंग है वह पॉइंट टू फाइव का है, यानी कि वन बाई फोर्थ का निगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगा है। तो इसलिए आपका जो गुड अटेम्प्ट है वह आपका साठ ही देखने को मिला है, यानी कि साठ जो है वह। और मैंने बहुत सारे कैंडिडेट से पूछा था जो ये बता रहे थे कि सत्तर या अस्सी कोई बता रहा है और कोई साठ भी बता रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैटर करता है आपकी एक्यूरेसी, तो इसीलिए आपका यहाँ पर साठ जो है वह आपका गुड अटेम्प्ट भी माना जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि हमने जनरल और ई डब्ल्यू एस का देख लिया, अब हम देखते हैं कि ओ बी सी का कट ऑफ कितना रह सकता है। तो ओ बी सी का कट ऑफ जो है वह आपका पचास और एस सी का जो कट ऑफ है वह फोर्टी फोर, और यहाँ पर हम बात करें यानी कि फोर्टी फोर और एस टी की अगर हम बात करें तो चालीस कट ऑफ रहने का संभावना है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें यानी कि यह जो था यह ओपन कैटेगरी के लिए था, यानी कि ओपन कैटेगरी के लिए आपका कट ऑफ जो इतना जाएगा। अब हम देख लेते हैं कि आपका यानी कि ई एक्स सर्विसमैन के लिए कट ऑफ कितना रह सकता है। तो ई एक्स सर्विसमैन के लिए जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ कितना रहेगा। तो जनरल से अगर आप हैं तो आपका अगर इकतालीस से अगर प्लस में अगर आपके नंबर बन है तो आपका यहाँ पर सेफ स्कोर है और आपका यहाँ पर पूरा सिलेक्शन का चांसेस है और आपको अभी से फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें, अगर आप ओबीसी से हैं और अगर आपका चालीस से प्लस में मार्क बन रहे हैं तो आपका यहाँ पर सिलेक्शन का पूरा चांसेस है और आप अभी से इसका प्रिपरेशन शुरू कर दें। और दोस्तों अगर आप ई डब्ल्यू एस से हैं तो आपके थर्टी यानी कि थर्टी से अगर प्लस में बनना है तो आपको अभी से फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें एससी की तो 36 मार्क और एसटी की 35 मार्क पर भी सिलेक्शन का पूरा चांसेस है। यानी कि अगर आपके इतने से प्लस में बना है तो आप अभी से ही फिजिकल की और ड्राइविंग टेस्ट की शुरू कर दें, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं इसका जो ड्राइविंग टेस्ट होता है वह बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है। यानी कि जो ड्राइविंग टेस्ट है वह काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है। और यहाँ पर यानी कि आपको बस एक प्रोवाइड कर दिया जाता है, यानी कि बस या जो भी है। और यहाँ पर आपको यानी कि एक फिट और एक फिट इधर छोड़ करके जगह जो है वह आपको यानी कि यहाँ पर आपको इसी के अंदर राइडिंग किया जाता है और जिग जैग मोड में आपसे राइडिंग करवाई जाती है। तो दोस्तों ऐसे में आपको यानी कि ड्राइविंग में भी बहुत ज़्यादा फोकस रखनी चाहिए। तो दोस्तों यह थी इन्फॉर्मेशन, उम्मीद करता हूँ कि आपको यह इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बताएं कि आपको यानी कि आपके हिसाब से कितना कट ऑफ रह सकता है और आपके कितने मार्क बन रहे हैं। और दोस्तों वीडियो को बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है, इसलिए प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें। Thanks for watching, wish bye.